अच्छा, नेक्स्ट तो EVE-NG रेडी है, आपने WinSCP भी इंस्टॉल कर दिया, सेवन जिप भी इंस्टॉल है, सब कुछ रेडी है। नेक्स्ट हम अपलोड करेंगे Dynamips iOS routers. Different type के Cisco के राउटर्स है। इस वीडियो में मैं आपको शो करूंगा कि किस तरह आप iOS राउटर जो है, जो नॉर्मल राउटर यूज़ होते हैं डेली डेली आप जो यूज़ करते हो Cisco के राउटर, वो किस तरह अपलोड करेंगे EVE-NG में। सबसे पहले हमें कोई FTP एप्लीकेशन चाहिए, वो हमने ऑलरेडी इंस्टॉल किया था और उसका नाम है WinSCP। तो आपने WinSCP ओपन करना है, ठीक है, और यहाँ पे आपने अपनी EVE-NG की IP टाइप करनी है। ये है ना, आप यहाँ से भी कर सकते हो और यहाँ पे जाके ये था one ninety two one sixty eight one one four one eighty two, ये आपने टाइप करना है यहाँ पे one ninety two one sixty eight one one four one eighty two. File protocol S F T P, port number twenty two, user name अगर आपको याद हो तो वो था रूट और ईव। ग्राफिकल वाला टाइप नहीं करना है वो, अदरवाइज ये लॉगिन नहीं होगा। रूट और ईव याद है ना, यही डिफ़ॉल्ट था। अगर फ्यूचर के लिए सेव करना चाहते हो तो सेव पे क्लिक करके कोई भी नाम दो, वन एटी टू सही है, ठीक है, और पासवर्ड भी सेव कर दो ताकि नेक्स्ट टाइम आप बार बार टाइप ना करो। क्लिक ओके, ये आ गया, और क्लिक लॉगिन, यहाँ से एक्सेप्ट कर दो, ये लॉगिन हो गए। तो जो ये EVE-NG आप यहाँ ये रन कर रहे हो ना, आप इसको लॉगिन करके यहाँ से, या ये वाला जो है ये, ठीक है। तो अपने रूट में हम जाके, रूट बेसिकली होता है लिनक्स में, ठीक है, जिस तरह एडमिनिस्ट्रेटर होता है और डायरेक्टरी भी होती है। तो ये अप एरो पे क्लिक करके अप पे आ जाओ, ये मेन डायरेक्टरी जिस तरह हमारा सी ड्राइव होता है। यहाँ पे आपने जाना है OPT, OPT के बाद आपने जाना है यूनिट लैब, यूनिट लैब के बाद जाना है आपने एड्स ऑन, एड्स ऑन के बाद यहाँ पे तीन चीज़ें आपको मिलेंगे। कीम्यू में मोस्ट इमेजेस जो है वो कीम्यू में हम रखते हैं। IOL में मोस्टली Cisco की स्विचेस होते हैं स्पेशल टाइप के, वो जो कि नेक्स्ट वीडियो में मैं शो करूंगा। राइट now Dynamips में मैं जाना चाहता हूँ, तो ये फुल डायरेक्टरी है और ये यहाँ पे मेंशन है, ये है सारे ऑप्शन। तो मैं यहाँ से ये रूट, ये लेफ्ट साइड जो है आपका मशीन है और राइट साइड जो है ये EVE-NG है। यहाँ से राउटर के इमेजेस डाउनलोड कर दो, इसको सेवन जिप से एक्सट्रैक्ट कर दो जो हमने ऑलरेडी एक्सट्रैक्ट किए हैं। फिर आपने जाने O P T unit lab ads on Dynamips में, जो कि मैं ऑलरेडी वहाँ पे हूँ, ये है, ठीक है। और लेफ्ट से राइट में वो सारी इमेजेस आपने कॉपी पेस्ट करने हैं, ठीक है। तो लेफ्ट में जो मेरी इमेजेस मैंने रखे हैं वो मेरी EVE-NG के इसमें है, EVE-NG इमेजेस। और यहाँ से ये है iOS राउटर, जब आप इसको डाउनलोड करके अनजिप कर दो, ठीक है। तो iOS राउटर्स, और यहाँ से जस्ट अनजिप करने, फिर उसके बाद आपको ये कमांड चाहिए, तो ये मैं यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ। जब भी आप कोई चेंजेस कर लेते हो, इमेजेस अपलोड कर लेते हो, तो ये कमांड आपने टाइप करना है। ये आ गए राउटर्स, तो 72 के राउटर्स है और एक 37 का। इसको जस्ट ड्रैग कर दो यहाँ पे। तो लेफ्ट साइड आपकी मशीन है जहाँ पे आपने इमेजेस डाउनलोड करके अनजिप किए हैं, सेवन जिप यूज़ कर लो, ठीक है। और यहाँ पे मैं O P T unit lab ads and Dynamips में जाके वो राउटर वहाँ पे अपलोड कर दिए और उसके बाद ये कमांड यहाँ से एडिट करके पेस्ट कर सकते हो। अच्छा, दोबारा कॉपी करना होगा, ये कॉपी करके और यहाँ से यहाँ पे एंटर करके और एडिट पेस्ट और हिट एंटर, ये आ गया, दैट्स इट। तो अब जब वापस जाते हो ग्राफिकली, जस्ट इसको रिफ्रेश कर दो, राइट क्लिक करके नोड्स, अब नीचे जाके कुछ ना कुछ ब्लू नज़र आ जाएगा, ये है क्योंकि हमने अभी ये डायनामिप्स राउटर जो है अपलोड किया है, 17 वाला हमने अपलोड नहीं किया तो उसकी ज़रूरत नहीं, बहुत ही पुराना राउटर है। तो 37 और 72 के राउटर्स है, इस पर क्लिक कर दो तो 72 के बहुत सारे हमने अपलोड किए थे, ये थे 72 1 2 3 4 5 6 7, तो यहाँ पे 7 मेंशन है, 1 2 3 4 5 6 7 डिफरेंट वर्जन के है। कोई सा भी चूज़ करके यहाँ पे नाम चेंज कर सकते हो। इसका राउटर कितने चाहिए तो वो चूज़ कर दो, 2 आइकन चेंज कर सकते हो, कितना रैम देना चाहते हो, स्लॉट कितनी चाहिए, कोई भी चूज़ करके सेव कर दो। ये आ गए 2 राउटर और इस पर राइट क्लिक करके स्टार्ट कर दो, ठीक है। अगर ये ब्लू हो गया इट मीन्स कि कोई इशू नहीं है, आपका सब कुछ सही जा रहा है। और इस पर क्लिक करके ये आपको याद है वही ओपन करेगा। ये सम स्टूडेंट कह रहे कि ओपन नहीं हो रहा क्योंकि उसने क्लाइंट पैक इंस्टॉल नहीं किया होता है, तो आपने जस्ट ओपन कर दो, ठीक है। मेरे केस में क्योंकि मैं सिक्योर सीआरटी यूज़ कर रहा हूँ और मैंने सेटिंग उसी की की है, आपकी केस में पुटी में ओपन होगा। ये एप्लीकेशन मैं दे दूंगा, आप इसको भी यूज़ कर सकते हो। इसको नो कर दो और ये राउटर स्टार्ट हो गया, जो बिल्कुल फ्रेश राउटर जिस तरह से Cisco का होता है। इसी तरह इस पर क्लिक करके ओपन और इसको नो कर दो। इनिशियल कॉन्फ़िगरेशन हम राउटर की नहीं करना चाहते, ये आ गया राउटर। और जो Cisco राउटर की जो भी कमांड है, आप इनेबल में जाके फिर कॉन्फ़िगरेशन में जाते हैं, हाउस नेम चेंज करना है, सपोज ए बी सी तो चेंज हो गया, एंड सो ऑन। तो जो राउटर्स है वो काम कर रहे हैं और एक सेकंड राउटर ये लिया था तो ये भी काम कर रहे हैं, दैट्स इट. और इसको क्लोज कर दो, तो इस पर राइट क्लिक करके स्टॉप कर दो।
ये था, अगर हमें राउटर्स चाहिए तो किस तरह ऐड कर सकते हैं, वो आपने अपलोड कर दी WinSCP एप्लीकेशन के थ्रू, और उसके लिए रूट यूज़र नेम चाहिए जो कि बाय डिफ़ॉल्ट होता है, और जो पासवर्ड आपने सेट किया हुआ है। मेरे केस में मैंने डिफ़ॉल्ट रखा था ताकि हमें याद हो। फिर लेफ़्ट साइड आपकी मशीन है और राइट साइड EVE-NG है WinSCP में, तो इजीली आप कुछ भी अपलोड कर सकते हो। नेक्स्ट जो हम चीज़ें अपलोड करेंगे वो IOL और मोस्टली चीज़ें कीमयू में, ठीक है, दैट्स इट। तो ये था राउटर।